असलामों आलेकुम नाजरीन मैं आपकी खिद्मत में आजिरू फाद अपने यूटीब चैनल एंफोर्ड न्यूस के साथ और आज हम मौजूद हैं यहां सिंद्योडल की गोश्ट मार्केट में यह न्यू कराची सिंद्योडल की गोश्ट मार्केट है अजम आपको लेकर आया हूं यहां पर और आपसक्ते कि यहां पर जो गोश्ट है यह गायीगा गोश्ट और बगए रड़ी जो है वो 500 रुपे किलो है बगए रड़ी 500 रुपे किलो है और ये मैं खुद खा रहा हूँ तकरीबन 3-4 महीन दे मैं खुद खा रहा हूँ लेके जाता हूँ आपसे गोश्ट में ये ना और ये माशालला सही गोश्ट होता है बिल्कुल और इसमें कोई मसला नहीं है इसा अवाम देगे अवाम के लिए ये खिदमत है क्यूंकि अवाम को चिकन इस वक्ट 400 रुपे किलो मिल रही है ना चिकन 400 रुपे किलो है इस वक्ट तो चिकन से बचे हैं चिकन वैसे भी मुझरे सहयत होती है और ये एक दुकान नहीं है ये आप देख सकते हैं और भी दुकाने यहां पर मुझूद है और ये सब का यही रेट है सब इसी रेट पर दे रहे हैं और ये लिखके भी लगाया है इन्होंने आप देख सकते है ये बड़ी खिदमत की बात है कहा हमारे पार ऐसी मार्किट हैं मौजूद हैं जहां पर सस्ती चीजें भी मिलती है यह हम बात करते हैं इधर यह चाचा इधर आओ इधर आओ इधर आओ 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 आ अम्मा जी असलाव आलेकुम गोष लेती हैं आब यहां से मतलब सिंद्धी औरल यहां iquष लेती है ना सही होता है ना कोई शिकायद तो नहीं होती ना कभी अलहमदुलिल्ला सही होता है ना rate भी अच्छा होता है ना जबर्दस जबर्दस यह आपको मैं और दिखाता हूं यह देखें यहां बकरा भी टंगा हूँ है बकरा क्या किलो है भाई एक हजार रुपे यह भी रेट कम लग रहा है मुझे वैसे आम तोर पे बजारों में जो है बकरे का रेट क्या है तेरा चोदा सो है हगा जौधे रही है साँसे से यह देख सकते हैं यहां बकरे का गोजी सस्ता है नाजबीर हजार रुपे किलो है हालार के चार्षोर रुपे किलो है सब्सक्राइब तक कहां सो एकसो यहां है बेड़े में बाबा बाबा आए ये मालिक में बेशक बेशक मालिक तो अल्ला है सभी है नादरी निया आप लोग देख सकते हैं पूरी सिंध्योटल मार्किट में आपको विजिट करा दिये और आप लोग चिकन से जान चुड़ाएं ये चिकन ने बेड़ा गरक करा हुआ है चार सो रुपे साड़े चार सो रुपे किलो मिलती है और सहत भी नहीं होती उसमें आप लोग ये गोश्ट आईए और सिंध्योटल की मार्किट से लीजिए इंतराई सस्ता गोश्ट है बगएर अट्टी 500 रुपे किलो और हट्टी वाला 400 रुपे किलो अ films सित्लव 2 до 10 अएब हो आइजिक और है अस्लाम वालेकुम अए आस्लाम वाला गोश्ट सही होता है ये क्वजब खाते हैं न आप कोई शिकायत तो नहीं होती न ये अवाम को बता रहे हैं कि गोश्ट खाती है हवाम और यह सही होता है कोई शिकायद नहीं होती है ठीक है नादरीन आज आपको मैंने सिंध्योडल की गोश्ट मार्केट विजिट कराई है अब आप मेरा चैनल जो है वो लाइक जरूर कीजिए और सबस्क्राइब कीजिए और बैल आइकन को असलाम अलेग्म